नमस्कार दोस्तों और welcome to study news. आज मैं आपको एक इंटरेस्टिंग कंट्री के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है madagascar. ये इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि ये विश्व का चौथा सबसे बड़ा आइलैंड है। इसका इंडिया के सब कॉन्टिनेंट पार्ट के साथ भी एक बहुत पुराना ज्योग्राफिकली इतिहास रहा है और ये देश इकोनॉमिकली पुअर है बट बायोडाइवर्सिटी में बहुत रिच है। ये दुनिया भर में पाए जाने वाले जीवों की प्रजातियों में नब्बे प्रतिशत यहाँ मौजूद हैं और madagascar का इतिहास भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, सो जानेंगे इसके बारे में। So let's start. चलिए पहले मैप में देख लेते हैं। ये है हमारा भारत और यहाँ से ये इंडियन ओशियन में अफ्रीका के ईस्ट साइड में ये है madagascar, जिसकी राजधानी है एंटनानारिवो। इसके madagascar और अफ्रीका के बीच में ये जो संधि है इसे मोजाम्बिक जल संधि या mozambic channel कहते हैं। और madagascar के पूर्वी साइड में ये एक आइलैंड है जिसका नाम है रीयूनियन, ये फ्रांस का है और ये है मॉरिशस। madagascar का पहले नाम था the Malagasy Republic, फिर इसके बाद इन्होंने अपने देश का नाम रख लिया the Republic of Madagascar. ये देश इंडियन ओशियन में ईस्ट अफ्रीका के पास है। इसका क्षेत्रफल लगभग छः लाख वर्ग किलोमीटर है। madagascar दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा island country है। सबसे बड़ा है इंडोनेशिया, जिसका क्षेत्रफल लगभग उन्नीस लाख वर्ग किलोमीटर है। देखिए, ग्रीनलैंड एक आइलैंड है, कोई island country नहीं है। ग्रीनलैंड डेनमार्क का एक आइलैंड है, जिस प्रकार फ्रांस का आइलैंड है रीयूनियन। सो इसलिए ग्रीनलैंड इस लिस्ट में नहीं आता। madagascar की कोस्ट लाइन लगभग चार हज़ार सात सौ किलोमीटर है और ईस्ट अफ्रीका से इसकी दूरी लगभग चार सौ किलोमीटर है। आप इस वर्ल्ड मैप में देखिए, ईस्ट अफ्रीका और madagascar के बीच में ये जो चैनल है इसे mozambic channel कहते हैं, क्योंकि इसके पास मोजाम्बिक देश है। इस चैनल से बहुत सारा ट्रेड होता है शिप्स के द्वारा और यहाँ से यूरोप और अमेरिका की शिप्स साउथ एशिया की ओर आती हैं। madagascar के इतिहास की बात करें तो एक सौ पैंतीस मिलियन साल पहले madagascar अंटार्कटिका और भारत की ज़मीन अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका की ज़मीन से अलग हो गई थी। फिर इसके बाद लगभग अट्ठासी मिलियन वर्ष बाद अट्ठासी मिलियन वर्ष पहले क्रिटेशियस काल में भारत madagascar से अलग हो गया। फिर ये देखिए, ये भारत का सब कॉन्टिनेंट पार्ट है जो madagascar से यहाँ अलग हो गया है। madagascar में अट्ठारह सौ तिरासी में फ्रांसीसियों ने आक्रमण किया और इसे कब्जा लिया। इस आक्रमण को फ्रैंको होवा युद्ध के नाम से जाना जाता है। फिर अठारह सौ नब्बे में ब्रिटिशर्स आए, लेकिन madagascar पर फ्रेंच हुकूमत कायम थी। द्वितीय विश्व युद्ध तक फ्रांसीसी हुकूमत से madagascar के लोग परेशान हो गए थे। उन लोगों ने विद्रोह शुरू कर दिए। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में एक बहुत बड़ा विद्रोह हुआ था जिसे मालागासी विद्रोह कहते हैं, लेकिन फ्रांसीसियों ने इसे दबा दिया था। फिर इसके बाद लगातार विद्रोह होते रहे और छब्बीस जून उन्नीस सौ साठ को madagascar आज़ाद हुआ। आज़ादी के बाद भी ये देश पीसफुली नहीं चल पाया। यहाँ पर बार बार संविधान बदलते रहे। दो हज़ार दस में चौथा संविधान स्थापित हुआ। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं Madagascar constitution of two thousand ten. Present time की बात करें तो यहाँ पर इस समय unitary semi presidential constitutional republic की सरकार है, जिसके प्रेसिडेंट एंड्रे रेजोलेना हैं और प्राइम मिनिस्टर क्रिश्चियन टेसी हैं। यहाँ के लेजिस्लेचर को पार्लियामेंट कहते हैं, अपर हाउस को सेनेट कहते हैं और लोअर हाउस को नेशनल असेंबली कहते हैं। madagascar की इकोनॉमी की बात करें तो यहाँ की जी डी पी पचास हज़ार या इक्यावन हज़ार बिलियन डॉलर है। ये एक गरीब देश है। इसकी जी डी पी रैंकिंग एक सौ उन्नीसवीं है। यहाँ पर जी डी पी पर कैपिटा एक हज़ार सात सौ छिहत्तर यू एस डॉलर है। फ्रांस के अधीन रहने की वजह से यहाँ की आर्थिक योजनाओं और नीतियों पर बहुत प्रभाव पड़ा है। यहाँ पर मुख्य रूप से चावल, कॉफ़ी, पाम ऑयल और सिल्क का उत्पादन किया जाता है। यहाँ के कल्चर की बात की जाए तो दो हज़ार दस तक यहाँ की पचासी प्रतिशत आबादी ने ईसाई धर्म को अपना लिया है और सिर्फ पाँच परसेंट लोग या साढ़े चार परसेंट लोग वहाँ के लोकल रिलीजियस में विश्वास करते हैं। यहाँ के लोगों के चेहरे की बनावट में भी आपको काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। ये लोग अफ्रीकियों की तरह नहीं दिखते। आप देख रहे होंगे कि इनका चेहरा अफ्रीकियों से कुछ लाइट है। असल में ये इंडोनेशियाई, मलेशियाई और अफ्रीकन्स और फ्रांसीसी लोग जब madagascar में रहने लगे और फिर इनकी प्रजाति मिक्स हो गई तो एक नई प्रजाति बनी, या कह सकते हैं कि एक नया समुदाय बना। इसमें इनकी नाक चपटी होती है लेकिन आँख चाइनीज़ की तरह नहीं होती, नॉर्मल होती है।
इसके बाद madagascar के बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो ये वहाँ का एक हॉट स्पॉट है। अर्थ पर जितने भी जीव पाए जाते हैं उसमें से नब्बे प्रतिशत वाइल्ड लाइफ यहाँ पर पाई जाती है। यहाँ का इकोसिस्टम बायोडाइवर्स के लिए बहुत अनुकूल है और यहाँ पर लगभग बारह सौ साल पहले तक इंसान नहीं रहते थे, इसलिए यहाँ वाइल्ड लाइफ को डिस्टर्बेंस नहीं हुई। उसके बाद यहाँ इंडोनेशियाई, मलेशियाई और ईस्ट एशिया से लोग आकर बस गए। ये lamur है जो केवल madagascar में ही पाया जाता है। madagascar के बायोडाइवर्सिटी के ऊपर कई मूवियाँ भी बन चुकी हैं, जिसमें madagascar है जो एक एनिमेटेड मूवी है, जिसमें यहाँ के वाइल्ड लाइफ को दर्शाया गया है। madagascar के नदियों की बात करें तो मेजर नदियों में एक नदी है बेट्सीबोका, जो वहाँ की सबसे लंबी नदी है। इसके बाद एक नदी है जो मैंगोकी नदी है। इस मैप में आप देखिए ये बेट्सीबोका रिवर है जो उत्तरी madagascar में बहती है और ये मैंगोकी रिवर है। बेट्सीबोका रिवर की लंबाई पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर है और मैंगोकी रिवर की लंबाई पाँच सौ चौंसठ किलोमीटर लगभग है। madagascar में कोई ख़ास माउंटेन्स तो नहीं है, लेकिन एक यहाँ का फेमस माउंटेन है जिसका नाम है मारो मोकोतरो, जिसकी ऊंचाई नौ हज़ार चार सौ छत्तीस फीट है। तो ये थी पूरी जानकारी madagascar के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.